नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस video में हम बात करेंगे कि जो मानसून चल रहा है, आप देख रहे हैं बारिश का मौसम चल रहा है, इस मौसम में आप अपने बच्चों को बीमार होने से कैसे बचाएं। मैं आपके साथ में कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट SHARE करूंगी, अगर आप उनको फॉलो करते हैं यकीन मानिए आपका बच्चा बीमार बिल्कुल भी नहीं होगा। तो सबसे पहला पॉइंट है कि आप अपने बच्चों को जब भी नहलाती हैं, आपका बच्चा छोटा हो या बड़ा हो, तो कोशिश करें हल्का गुनगुना पानी यूज़ करें, जिससे कि बच्चे का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो अच्छा चलता रहे। क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है एकदम से गर्मी लगती है, कभी एकदम ठंड लगने लगती है। हमारे बच्चे को ठंडी ना लगे उससे हमें बचाने के लिए बच्चों को हमें गुनगुने पानी से नहलाना चाहिए। अगर आपका बच्चा छोटा है तो भी आप हल्के गुनगुने पानी से नहला सकती हैं, ठीक है। सेकंड पॉइंट है कि आपको आपके बच्चे के हाइजीन पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, मतलब कि आपके बच्चे के आसपास का एरिया बिल्कुल साफ़ सुथरा हो, इस बात का आपको बहुत विशेष करके ध्यान रखना है, जिससे कि उस एरिया में जो मच्छर वगैरह है वह ना आए। मेरा कहने का मीन्स ये है कहीं पानी वगैरह इकट्ठा ना हो जिससे कि उसमें मच्छर वगैरह पनप रहे हों, जिससे कि आपके बच्चे को काटने की वजह से डेंगू वगैरह जो है ये बीमारियां हो सके, क्योंकि ये जो बीमारियां हैं ये जानलेवा बीमारियां हैं। तो इस वजह से आपको बहुत विशेष करके ध्यान रखना है कि आपके बच्चों को मच्छर वगैरह बिल्कुल भी ना काटें। नेक्स्ट पॉइंट है कि आप अपने बच्चों को फुल स्लीव्स वाले जो कपड़े हैं वह पहना के सुलाएं, जिससे कि आपके बच्चे को मच्छर काटने के चांसेस कम रहे। सुलाने की तो बात ठीक है, आपको दिन में भी अपने बच्चों को जो है फुल स्लीव्स के कपड़ों को पहना करके सुलाना है, फुल कपड़े पैंट वगैरह हो, इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपके बच्चे जो की जो बॉडी है वो ओवरऑल कवर रहे, ठीक है। इसके अलावा आपके बच्चे को आप जो है जब भी खाना वगैरह देंगे तो हमेशा ध्यान रखें कि वह खाना बासा बिल्कुल भी ना हो, ताज़ा बना हुआ हो। अगर आप इन केस किसी भी रीज़न से देती भी हैं तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि वह ख़राब ना हो, क्योंकि ये जो मौसम है ना ये बड़ा चिपचिपा मौसम होता है, इसमें उमस टाइप की बहुत होती है। इससे क्या होता है कि आपका जो भी खाना है वो बहुत जल्दी ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि आप बच्चे को बासा खाना ज़्यादा ना दें। और नेक्स्ट पॉइंट कि आप अपने बच्चे के पानी का भी ध्यान रखें। इन, इस, इन दिनों में बच्चों के शरीर में पानी की कमी होने के चांसेस होते हैं, बच्चे पानी कम पीते हैं, आप बच्चों को पानी ज़रूर पिलाते रहें, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट कि आप अपने बच्चों को जो है जब भी रात में सुलाती हैं, आपका बच्चा बड़ा हो गया है तो हल्दी वाला दूध ज़रूर पिलाएं, जिससे कि आपके बच्चे की immunity जो है वो बहुत अच्छी रहेगी। साथ ही साथ में अगर आपके बच्चे के गले में कोई प्रॉब्लम वगैरह भी होगी ना तो वो भी ठीक हो जाएगी। अगर इसके अलावा भी आपको लग रहा है कि आपके बच्चे के गले में कुछ प्रॉब्लम हो रही है, कुछ इचिंग वगैरह हो रही है या दर्द वगैरह कर रहा है, तो आप उसको गरारा वगैरह करा दें, जिससे कि बच्चे का जो गला है वो ठीक हो जाएगा, अगर बड़ा है तो, ठीक है। और इसके अलावा अगर आपका बच्चा छोटा है और अभी आपके बच्चे को जो है टाइफाइड, फ्लू, हेपेटाइटिस ए वगैरह के वैक्सीनेशन नहीं हुए हैं तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से संपर्क करें और अपने बच्चे का वैक्सीनेशन ज़रूर कराएं, जिससे कि आपके बच्चे को इन दिनों में ये जो बीमारियां होती हैं ना वह ना हो सकें। तो ये सारी चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो आपके बच्चे की सेहत बहुत अच्छी रहेगी और ये जो मौसम है इजीली कट जाएगा, आपके बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, वो इजीली हेल्दी एंड स्वस्थ रहेगा। और सबसे बड़ी बात कि अगर आपका बच्चा अभी इस मौसम को पहली बार एंजॉय कर रहा है, मतलब ये उसका पहली बरसात है, तो आपको बहुत ज़्यादा इस चीज़ों का ध्यान रखना है कि आपके बच्चे को मच्छर वगैरह बिल्कुल भी ना काटे, क्योंकि जो मच्छर होता है ना डेंगू वगैरह का, वो सिर्फ हाफ एन एरिया में, मतलब अगर आप खड़ी हैं तो आपके हाफ तक ही उड़ पाता है, ज़्यादा ऊपर नहीं उड़ पाता है, ये नीचे ही नीचे एरिया में उड़ते हैं। इससे आप जो है पहचान सकते हैं कि कौन सा जो है डेंगू का मच्छर है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो डेंगू को आपको घर में घुसने ही नहीं देना है। आप अपने बच्चे को जब भी सुलाती हैं ना तो हमेशा मॉस्किटो नेट का यूज़ करें। ले आप अपने घर में ऑल आउट जलाती हैं या कुछ भी जलाती हैं, लेकिन फिर भी आप मॉस्किटो नेट ही यूज़ करें दोस्तों, अगर आपका बच्चा छोटा है तो। अदरवाइज़ उसको अगर एक मच्छर भी काट लेगा ना तो वो ईजिली बीमार हो सकता है। तो इस बात का विशेष करके ध्यान रखिएगा। उम्मीद करती हूँ छोटा सा video आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर पसंद आया तो प्लीज़ video को LIKE करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस video को SHARE कीजिएगा अदर पेरेंट्स के साथ में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल मत भूलिएगा इसी तरीके के यूजफुल वीडियोस देखने के लिए। चलिए मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू.